देख रहे हैं RK Dangi channel. ITI training officer के एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं, आपने एडमिट कार्ड देख लिया होगा। और अगर आपने अभी तक अपना एडमिट कार्ड चेक नहीं किया है तो आपको एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। जैसा मोबाइल स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, यहाँ से आपको एप्लीकेशन नंबर ये चीज़ें डालनी है। चलिए हम पहले होम पेज पर ही चलते हैं। इस तरीके से होम पेज खुलेगा। एम्प्लॉय सिलेक्शन बोर्ड की वेबसाइट जो है, ईएसबी की वेबसाइट, आप उसको जैसे ही आप पेज खोलेंगे तो होम पेज पर आपको दिखेगा टेस्ट एडमिट कार्ड। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना application number, date of birth और साथ में दिया है फोर कैरेक्टर आपका जो आर, आपको चार डिजिट आपके आधार के डालना है लास्ट, और मदर नेम के पहले, पहले दो शब्द आपको यूज़ करना है। साथ ही साथ आपने एक से अधिक फॉर्म, आप यहाँ पर ये देख लेंगे, नीचे से आपको देखना है आपने जिस भी ट्रेड से फॉर्म भरा है उसका पेपर कोड लिखा हुआ है। जैसे फिटर का पेपर ए है, पेपर बी है वेल्डर का, ऐसे आप देखेंगे पेपर डी है कोपा का। अगर कोपा का फॉर्म भरा है तो यहाँ से आपको पेपर नंबर डी चुनना होगा। इस तरीके से एक से ज़्यादा फॉर्म भरे हैं तो फिर आपको वो इस डिटेल से आप इस तरीके से अपना एडमिट कार्ड आप देख पाएंगे। डेट ऑफ बर्थ आपको डी डी फिर slash M M slash Y Y Y, मतलब आपको पूरी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। जैसे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ बारह जुलाई उन्नीस सौ अस्सी तो आपको बारह जीरो सात उन्नीस सौ अस्सी ऐसे आपको डालनी रहेगी। ये हो जाती है डेट ऑफ बर्थ, इस तरीके से मैंने बता दिया। अब मेन बात यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अब आपके दिन कम बचे हैं, तैयारी कम समय में कैसे की जाती है आ, वो आप यहाँ पर देख लें। आपको अब आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है वो मैं अब आगे बताने जा रहा हूँ, तो इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा, बिल्कुल स्किप ना करें। हो सकता है इस वीडियो की जो आप हेल्प से आप अपना ट्रेनिंग ऑफिसर का एग्ज़ाम क्रैक कर पाएँ। चलिए क्या हो क्या रहा है, अभी आपने देख लिया होगा कि सिलेबस कैसे है, किस तरह से क्वेश्चन आएंगे। पच्चीस क्वेश्चन आपके जो रहेंगे वो भी बहुत डिसाइडिंग फैक्टर रहते हैं। जो जनरल क्वेश्चन रहेंगे जिसमें मैथ, कंप्यूटर और रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन रहेंगे, वो आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिसाइड करते हैं कि सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। उसमें क्योंकि लिमिट अलग है कि किसी भी तरह के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सामान्य ज्ञान के, मैथ के क्वेश्चन का लेवल भी हाई जा सकता है। कंप्यूटर के क्वेश्चन में भी अगर आप बात करेंगे तो लेटेस्ट जो कंप्यूटर के क्वेश्चन है उसमें आपका नेटवर्क सिक्योरिटी के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, आपके लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, जो लैंग प्रोग्राम चल रहे हैं एआई पे भी क्वेश्चन आ जाएगा, तो वो भी आप अवेयर रहें। कंप्यूटर के क्वेश्चन है उसमें आपको ये देखना है कि लेटेस्ट जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में काम हो रहा है, जैसे एआई कैमरा आता है आपका, क्लाउड कंप्यूटिंग पे काम हो रहा है, तो ये भी आपका सामान्य कंप्यूटर का पार्ट ही है, ये आप ऐसे सोच के चलें। और बेसिक प्रोग्रामिंग है, सर्च इंजन वगैरह जो आप यूज़ करते हैं, वेबसाइट यूज़ करते हैं, एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, नेटवर्क सिक्योरिटी से लेके जो इशू हैं वो आपको पता होना चाहिए। आजकल डिजिटल जो क्रांति है उसकी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। अब मैं आपको ट्रेड वाइज भी थोड़ा थोड़ा बता दूंगा कि इसमें किस तरीके से आपको देखना है। मैं आपको सबसे पहले ये ले चलता हूँ कि आपने जैसे सिलेबस देख लिया होगा, डाउनलोड कर लिया होगा, आईटीआई में जो सिलेबस पढ़ाया जाता है वही सिलेबस आपको पढ़ना है। आपको अब एक एक टॉपिक को लेके उसमें कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं एक आपको अपना एक अंदाज़ा बनाना पड़ेगा। जैसे मान लेते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग पे अगर क्वेश्चन आता है, पाइथन पे क्वेश्चन आता है, कोपा ट्रेड में, कोपा ट्रेड का जो पेपर दे रहे हैं, तो पाइथन का पहले आपको बेसिक पता होना चाहिए। पाइथन लैंग्वेज कब आई, किसने इसको इन्वेंट किया और किस तरह की लैंग्वेज है और इसके सिंटैक्स, बेसिक सिंटैक्स क्या है। जैसे मान लेते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग आ जाता है तो क्लाउड के टाइप आप देख लें, लेटेस्ट कैसे यूज़ हो रहा है, कब से चालू हुआ है, क्या इसका फ्यूचर है, ये आपको इस तरीके से क्वेश्चन। साथ ही साथ अगर कोई भी और दूसरा सब्जेक्ट आप ले लें, वेल्डर ले लें, तो वेल्डिंग में भी आपको देखना होगा कि जो ट्रेड है, ट्रेड की जो स्किल है उसके लिए क्या क्या नॉलेज होना चाहिए। आप सिंपल सा कोई भी टॉपिक डालेंगे, उसके एमसीक्यू लगाएंगे, आप समझ आपको कैसे हो जानी है वो देखना है। सबसे अच्छा जो तरीका है, आपको भारत स्किल की वेबसाइट पर जाना है। भारत स्किल की वेबसाइट पर आपको पूरा बताया हुआ है, टॉपिक वाइज पूरा दिया हुआ है, सिलेबस वाइज दिया हुआ है, क्वेश्चन बैंक भी है। निमी की वेबसाइट पर भी आप जाके पढ़ सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है भारत सरकार की, जहां से आईटीआई का सिलेबस पढ़ाया जाता है या क्वेश्चंस आईटीआई के जो सिलेबस के हिसाब से ही सारे क्वेश्चन हैं। और जहाँ तक जितने भी क्वेश्चन बैंक और जो क्वेश्चन आपको कोर्स वगैरह जो मिल रहे होंगे फ्री या पेड वर्जन में भी, वहाँ पर भी लगभग यहीं से ही क्वेश्चन लिए हुए हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन लिए हुए हैं। तो अभी आपको वैसे तो कोई ज़रूरत पड़ने वाली है नहीं है बाकी चीज़ पे जाने की, मैं आपको बता देता हूँ। देखिएगा, जैसे मैं जाता हूँ भारत स्किल, भारत स्किल की मैं वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ एक बार। Bharat skill dot G O V dot in, यहाँ पर आप जाएंगे तो आप ये देखेंगे कि आपकी जो तैयारी है सी टी एस पे जाना है आपको, उस पर क्लिक करना है और वहाँ पर नहीं जाना है तो आप क्राफ्टमैन ट्रेनिंग स्कीम यहाँ पर आप देख रहे हैं। ये देखिए आप टॉप पे ये चारों ट्रेड दिख रहे हैं। जैसे मान लेते हैं कोपा आपको देखना है, कोपा, तो यहाँ पर आपको ये इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर तो फिर कोपा से रिलेटेड आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा। देखिएगा आप सेशन 2022 वाला सिलेबस ही पढ़ना है, पूरा दिया हुआ है यहाँ पर प्रैक्टिकल से रिलेटेड और ये दिया है, तो इतना डिटेल तो नहीं जाना है आपको। यहाँ पर आपको ये देखना है कि यूट्यूब के वीडियो भी दिए हुए हैं, लिंक भी दी हुई है। तो देखिएगा यहाँ से मैं अगर बात करूँ, देखिएगा आप क्वेश्चन बैंक पर चले जाएंगे तो फिर आपको क्वेश्चन बैंक पूरी मिल जाएगी। जावा का भी दिया हुआ है, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल तो आपको पढ़ना नहीं है, प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, ये पूरा पैटर्न दिया है। जावा के क्वेश्चन भी हैं, पाइथन के क्वेश्चंस भी हैं, तो इनको भी आप पूरा यहाँ से पढ़ लें, सैम्पल क्वेश्चन इसके हिसाब से आप लगा लें। और अगर हम दूसरी बात करें, मॉक टेस्ट भी दे रखे हैं, ये भी पढ़ सकते हैं आप।
अब ई लर्निंग में अगर आप जाएंगे यहाँ पर तो ई लर्निंग में आपको वीक वाइज यूट्यूब के वीडियो की लिंक दी हुई है। तो बस भाई आपको अब यही यूट्यूब के वीडियो आपको टॉपिक वाइज दिए हुए हैं, इनको आपको पढ़ सुन लेना है, समझ लेना है, काफ़ी अच्छे से यहाँ पर बताया हुआ है। अब लोगों का कहना है कि पिछली बार भारत स्किल से डायरेक्ट क्वेश्चन किसी भी वेबसाइट से नहीं मिलने वाले हैं, वो तो आपका लक है कि कभी मिल जाएं, लेकिन आपको समझ अगर होगी सब्जेक्ट की, जैसे टोपोलॉजी की अगर आपको समझ है कि पांच टोपोलॉजी है, मैश है, स्टार है, इनमें किस तरीके से इनका बेसिक कंसेप्ट क्या है, तो फिर आप उनके क्वेश्चंस कर पाएंगे। ये मैंने बता दिया है, ये कोपा का मैंने बता दिया है। इसी तरह इलेक्ट्रीशियन का भी आप कोई भी, अब यहाँ से मैंने देखिए कोपा का मैंने बता दिया है आपको। अब आप देख लें, जैसे सपोज हम वेल्डर पे आ जाते हैं, इलेक्ट्रीशियन देख लेते हैं आपको। इलेक्ट्रीशियन पे मैंने जैसे ही क्लिक करा, फिर आपको वैसे ही पूरा इलेक्ट्रीशियन का कोर्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर फिर आपको अभी क्वेश्चंस कैसे आए हैं वो भी दिख जाएगा। यहाँ से आपको क्वेश्चन बैंक देख लेना है, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल आपको नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पर आपको देखिए 22 जुलाई ये 30 मई 2024 में अपलोड हुआ है, तो ये लेटेस्ट सिलेबस से लेके ही यहाँ पर आपको मैक्सिमम चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो ये ध्यान रखना है, जो सिलेबस में है वही पढ़ना है और थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू देना है। इस वीडियो में मैंने लगभग आपको चीज़ें बता दी हैं साथियों। जैसे सामाजिक विज्ञान वाला है उसमें आपको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का सिलेबस पढ़ना है, वो भी फर्स्ट ईयर का पढ़ना है, तो मैंने आपको बता दिया है। तो आप तैयारी में लग जाइए, समय बहुत कम है। आप बिल्कुल पाँच छः घंटे दिन में पढ़िए, लेकिन ऐसा पढ़िए जो आपको बिल्कुल समझ में आए और कुछ उसका आउटपुट निकले। ऐसा नहीं कि आप पढ़ने बैठे कि कोई किताब लेके बैठ जाएंगे, इतना नहीं है। आप मैक्सिमम आप एमसीक्यू लगाइए, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लगाइए, मॉक टेस्ट लगाइए, तो वो आपको यहाँ पर काफ़ी कुछ मिल जाएगा। और आप जैसे ई लर्निंग वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट यूट्यूब के वीडियो की लिंक मिल जाएगी हर एक टॉपिक की। जैसे सेफ्टी साइन है तो इस पर आपको वीडियो मिल जाएगा। तो आप मोबाइल पर ही बैठे हैं, वीडियो सुन रहे हैं, समझ रहे हैं ध्यान से, तो फिर आपको काफ़ी हो जाएगा। इसके आप सिंपल सिंपल से नोट्स बना लें तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। स्कोर आपका 90 के आसपास ही रहने वाला रहेगा मैक्सिमम। कुछ ट्रेड में कम जाता है, कम फॉर्म डले हैं, जैसा मैंने बताया था। देखिएगा जैसे जिस पे में ज़्यादा फॉर्म है उसमें ज़्यादा दिनों में पेपर होगा, दो दिन और तीन दिन भी पेपर है कोपा का। तो ये हमने यहाँ पर एक लगभग चीज़ें आपको बता दी हैं। साथियों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। बहुत मेहनत से हम आपके लिए कंटेंट लेकर आते हैं, तो बहुत सारे लोग अभी वीडियो देखकर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हो जाती हैं। इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करके हमें ज़रूर सपोर्ट करें। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।